दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत को ऋषि मुनियों और अवतारों का भूमि कहा जाता है। इसके साथ ही देश में कई रहस्यमयी जगहें हैं जिस पर से आज तक कोई भी पर्दा नहीं उठ पाया है। आज हम आपको कुछ ऐसी रहस्यमयी जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जो दुनिया के लोगों को अपने रहस्यों से अचंभित कर देती है और यह सारी की सारी जगहें भारत में मौजूद हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं कंप्लीट डिटेल से। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना और हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। नंबर वन, Vrindavan का मंदिर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में स्थित Vrindavan एक महत्वपूर्ण धार्मिक और ऐतिहासिक स्थल है। Vrindavan भगवान श्री कृष्ण के लीला से जुड़ा हुआ है। Vrindavan में एक ऐसा मंदिर है जो अपने आप ही खुलता है और अपने आप बंद हो जाता है। इस मंदिर को रंग महल के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि निधिवन परिसर में स्थित रंग महल में भगवान श्री कृष्ण रात में शयन करते हैं। मंदिर में हर रोज प्रसाद के तौर पर माखन मिश्री रखी जाती है। इसके अलावा भगवान श्री कृष्ण के सोने के लिए पलंग भी रखी जाती है। सुबह जब मंदिर को खोला जाता है तो ऐसा लगता है कि इस बिस्तर पर कोई सोया था और जो प्रसाद रखा जाता है वह भी ग्रहण किया हुआ होता है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि अंधेरा होते ही इस मंदिर का दरवाजा अपने आप बंद हो जाता है। नंबर टू, Alia bhoot light. दोस्तों, पश्चिम बंगाल का दलदली इलाका भी रहस्य को अपने आप में समेटा हुआ है। कहा जाता है कि यहाँ पर कई बार रहस्यमयी रोशनी देखने को मिलती है। स्थानीय लोग बताते हैं कि यह रोशनी मछुआरों की आत्माएं हैं जिन्होंने मछली पकड़ते समय किसी वजह से अपनी जान गंवा दी थी। यह भी कहा जाता है कि जो मछुआरे इस रोशनी को देखते हैं या तो वह रास्ता भटक जाते हैं या उसकी जल्दी मौत हो जाती है। दलदली क्षेत्रों से कई बार मछुआरों के शव बरामद किए गए हैं, लेकिन स्थानीय प्रशासन यह नहीं मानता है कि ऐसा किसी भूत के वजह से हुआ है। अगर वैज्ञानिकों की माने तो वैज्ञानिकों ने आशंका जताई है कि दलदली क्षेत्रों में अक्सर मीथेन गैस बनती है जिसे किसी तत्व के संपर्क में आने से रोशनी पैदा होती है। नंबर थ्री, Roopkund jhil. दोस्तों, भारत में कई ऐसी झीलें हैं जो रहस्यमयी हैं। हिमालय की Roopkund jhil की कहानी भी कुछ ऐसा ही है। साल 1942 में यहाँ पर ब्रिटिश के फॉरेस्ट गार्ड को सैकड़ों नरकंकाल मिले थे। आज भी इस झील में मानवों के कंकाल और हड्डियां पड़ी हुई हैं। यह झील समुद्र तल से करीब पाँच हज़ार उनतीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह झील हिमालय के तीन चोटियों के बीच स्थित है, जिसे त्रिशूल जैसे दिखने की वजह से त्रिशूल का नाम दिया गया है। उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित त्रिशूल भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटियों में शामिल है। Roopkund jhil को कंकालों का झील भी कहा जाता है। मानव विज्ञानी और वैज्ञानिक इस रहस्य को जानने के लिए अध्ययन में लगे हुए हैं। आखिर में इस झील में ऐसा क्या है?
नंबर फोर, jatinga Gaon. दोस्तों, असम के दिमा हासो जिले की पहाड़ी में स्थित जतिंगा घाटी पक्षियों की सुसाइड पॉइंट के तौर पर काफ़ी मशहूर है। jatinga Gaon में मानसून बीत जाने के बाद एक ऐसा आवरण बनता है कि वहां की स्थिति धुंध पड़ने के समान हो जाती है और इसी समय गांव में एक अजीब घटना होती है। दरअसल यहां के स्थानीय और प्रवासी पक्षियों में एक अजीब व्यवहार परिवर्तन देखने को मिलता है। हर साल सितंबर महीने में jatinga Gaon पक्षियों की आत्महत्या के कारण सुर्खियों में आ जाता है। इस जगह पर न केवल स्थानीय पक्षी बल्कि प्रवासी पक्षी भी पहुंचकर सुसाइड कर लेते हैं। इस वजह से jatinga Gaon काफ़ी ज़्यादा रहस्यमयी माना जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आत्महत्या करने की प्रवृत्ति इंसानों में होती है, लेकिन पक्षियों के मामले में यह बात एकदम अलग हो जाती है। jatinga Gaon में पक्षी तेजी से उड़ते हुए किसी इमारत या पेड़ से टकरा जाते हैं, जिससे उनकी मौत हो जाती है। ऐसा इक्का दुक्का नहीं बल्कि हजारों पक्षियों के साथ होता है। सबसे अजीब बात यह है कि यह पक्षी शाम सात से रात दस बजे के बीच ऐसा करते हैं, उनके साथ ऐसा हो जाता है। नंबर फाइव, latakte khambe Ka Rahasya. दोस्तों, आंध्र प्रदेश के वीरभद्र मंदिर विजयनगर साम्राज्य के वास्तुशिल्प शैली का एक शानदार नमूना है और इसमें स्थित विशाल नंदी मूर्ति, फ्रेस्को पेंटिंग और नक्काशी जैसे आकर्षक फीचर के अलावा इसके लटकते खंभे भी काफी अजीब हैं। कुल मिलाकर मंदिर में सत्तर खंभे हैं, हालांकि एक दूसरे के विपरीत, जिनमें से एक जमीन के संपर्क में नहीं आता। तो फिलहाल दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको यह छोटी सी video pasand आई होगी। अगर आपको यह video pasand आती तो प्लीज़ like करना, Share करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।